नमस्कार दोस्तों लक्षिप्रकास में आप सभी का अफर से बहुत-बहुत स्वागत है तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मुबाइल में कैमेरा ट्रांसलेटर अप्लिकेशन को आप कैसे यूज कर सकते हो जिया दोस्तों अगर आप भी जाना चाहते हो कि कैमेरा ट्रांसलेटर अप्लिकेशन को आपने मुबाइल में कैसे चला है कैसे यूज करें तो आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अगर आप चाहँ पर नहीं हो तो चाहँ को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके आपको आल पर सेट कर लेना तो चलिए फ्रेंट्स आज काई विडियो स्टार्ट करती है तो सबसे पहले गाईस आपको प्ले स्टोर से चैमेरा ट्रांसलेटर अप्लिकेशन को डाउनलोड कर लेना है यहाँ पर आपको इस वाली लोगों वाली अप्लिकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है सिम्पली कैमेरा ट्रांसलेटर अप सर्च करना है और इस वाली अपको आपको डाउनलोड कर लेना है जैसे गाई इस application को open करोगे इसके बाद इस application को completely load होने दना इसके बाद guys open होने के बाद इस application का कुछ इस तरीके से आपके सामना interface आ जाएगा और यहाँ पर कुछ add आगे तो simply आपको add को close कर लेना है इस ही जो एक translate application है इस application की मतलत से आप जो अगर आपके पास कोई document है कोई image है उससे अगर आप translation करना चाहते हो तो यहाँ पर OCR option पर क्लिक करने के बाद तो यहाँ पर आपकी mobile का camera open हो जाएगा और दोस्तों जिस पी document जिस पी image को आप translate करना चाहते हो simply यहाँ पर आपको camera के आगे उस आपको document उस image को रखना और इसके बाद guys आपको camera से photo क्लिक करने के बाद guys आपका translation हो जाएगा यहाँ पर आपको language लेंग्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वेज्वे जो भी आप ट्रांसलेशन करना चाहते हो यहाँ से आप टाइप कर सकते हो तो यहाँ पर मैं जो हिंदी में यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ जो भी ट्रांसलेशन करना चाहते हो यहाँ से आप टाइप कर सकते हो तो फिलाल गाईस में आप पर आप कैसे हो मैंने टाइप करा और इसके बाद guys आपको नीचे की और translate का option मिलागा तो आपको simply translate पर क्लिकना और यहाँ पर कुछ add आईगे तो यहाँ से ऊपर से add को आपको close कर लेना है तो guys यहाँ पर आप देख से तो translation यहाँ पर हो चुका और यहाँ से copy पर क्लिक करके इसको आप यहाँ से copy भी कर सकते हो तो guys कुछ इस तरीके से आप अपने mobile में यहाँ पर camera translator application को यूज करके आप जो है किसी sentence को जो है किसी भी other language में आप translate कर सकते हैं इस application में आपको hundred plus languages देखने को मिल जाती है इसके लाव दूस्तों किसी document किसी image को आप जो है scan करके भी उसे translate कर सकते हो तो guys कैसा लगा यह video में comment करके जरूर बताना है तो गर आप कोई video चलागा हो तो इस video को like करे, share करे और भी तक आपने मारे चानल को subscribe नहीं किया तो चानल को subscribe करके bell icon को जरूर से प्रेस कर देना